Now students, ये कुछ आपको ग्राफ दिख रहे होंगे, है ना, ग्राफ से रिलेटेड क्वेश्चन करते हैं हम लोग। कह रहा है कि the graph given alongside shows the position of a body at different times. हाँ देखो, पोजीशन ऑफ अ बॉडी मतलब ये जो ग्राफ यहाँ पे बनाया हुआ है, ठीक है ना, ये ग्राफ क्या शो कर रहा है, पोजीशन ऑफ अ बॉडी को, किसी बॉडी की पोजीशन को शो कर रहा है डिफरेंट टाइम पे। मतलब समझो, मतलब कौन सा ग्राफ है, डिस्टेंस वर्सेस टाइम। पोजीशन जब भी बोलेगा समझ लो position versus time, distance versus time, graph same है, ठीक। अब सुनो, कह रहा है कैलकुलेट द स्पीड ऑफ, पहले इसको पढ़ना सीखो, कैसे पढ़ोगे, जब टाइम कितना है, जीरो है, ठीक है ना। अच्छा <clears throat> ये देखो अजीब सी बात है, टाइम ही इन्होंने टू सेकंड से स्टार्ट किया है, मतलब अजीब सी बात है <laughs> ये तो अजीब सी बात है, जीरो से टाइम स्टार्ट होता है वैसे। चलो अब जैसा किया हम तो वैसा ही मानेंगे, ठीक है ना। तो टाइम को इन्होंने टू से स्टार्ट किया है यार, फिर वन वन का गैप रखा है, टू के बाद three second, four second, five second, six second, ऐसा कुछ है, ठीक। अब सुनो ध्यान से, देखो क्या चल रहा है यहाँ पर, सवाल क्या किया है, calculate the speed of the body. हाँ अब कोई बच्चा मुझे ये बताओ कि स्पीड ऑफ द बॉडी कैसे निकालते हैं, डिस्टेंस टाइम ग्राफ की हेल्प से स्पीड ऑफ द बॉडी या वेलोसिटी कैसे निकालते हैं, जल्दी बताइए क्या फाइंड करें, स्पीड टाइम ग्राफ का क्या फाइंड करें कि, sorry I am very sorry, distance time graph का क्या फाइंड करें कि स्पीड आ जाए, जल्दी से बताइए। डिस्टेंस टाइम ग्राफ का क्या फाइंड करें कि स्पीड आ जाए, नहीं पता किसी को भी। डिस्टेंस टाइम ग्राफ का क्या फाइंड करने से स्पीड आती है?
स्लोप।
हाँ स्लोप, तो बोला करिए क्लास में, जल्दी से बोला करिए, ओके। स्लोप, तो डिस्टेंस टाइम ग्राफ का हम क्या निकालेंगे, स्लोप, यानी कि ए से सबसे पहले उसने हमको, हमको पूछा है speed from A to B, तो ए से बी तक का स्लोप कैसे निकालोगे, याद है? हम क्या करेंगे, बी से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे एक्स एक्सिस पे और बी से एक पैरेलल लाइन ड्रॉ करेंगे एक्स एक्सिस के, ये इस तरीके से, जो कि पहले ही यहाँ पर ड्रॉन है। तो आपको एक ट्रायंगल मिलेगा, कौन सा, ए बी, और ये वाला पॉइंट रख दो M, triangle A B M में स्लोप कैसे निकालेंगे बताइए, और जो स्लोप होगा वही स्पीड होगी ए टू बी की, स्लोप निकालेंगे वही स्पीड होगी। क्या फॉर्मूला पढ़ाया था स्लोप का बताइए, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक। तो ये वाला स्लोप निकालने के लिए परपेंडिकुलर कितना है, बी एम, और बेस कितना है, ए से लेके एम तक, ये वाला पॉइंट ए से दिखा रहे हैं, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस यानी कि B M upon A M, तो B M upon A M solve कर लीजिए। बी एम कितना आ जाएगा चेक कर लो, बी के करस्पॉन्डिंग पॉइंट यहां पे निकाल दे रहा हूं बी एम को, ठीक। तो B M is equals to कितना आ जाएगा, बी के करस्पॉन्डिंग कितना है थ्री माइनस ये रहा एम, एम के करस्पॉन्डिंग कितना है जीरो, बी के सामने देखो एम के सामने देखो कितना आ रहा है थ्री, यूनिट क्या है सेंटीमीटर, सही है ना, डिस्टेंस की यूनिट है सेंटीमीटर, तो कितना आ रहा है बी एम थ्री सेंटीमीटर, ठीक। तो बी एम की जगह रखेंगे हम थ्री सेंटीमीटर और डिवाइडेड बाय ए एम कितना आएगा, एम के करस्पॉन्डिंग फाइव है, यहां पे निकाल के दिखा दे रहा हूं, ए एम कितना आएगा, एम के करस्पॉन्डिंग फाइव है और माइनस ए के करस्पॉन्डिंग जीरो, फाइव माइनस जीरो कितना आ जाएगा फाइव। क्या ये एक्स एक्सिस से लिया, एक्स एक्सिस पे टाइम सेकंड में चल रहा है फाइव सेकंड, ठीक। तो आ गया यहाँ पर फाइव सेकंड, ठीक है ना। तो इस तरीके से जो आंसर आ रहा है आपका कितना आ जाएगा, Three by five centimetre per second. ठीक है, अब थ्री बाय फाइव को सॉल्व करना पड़ेगा। ओके, आंसर चेक कर लेते हैं इसका, डेसिमल में आ रहा होगा वैसे तो। ओ I am very sorry students, एक गलती देखिए हम लोगों ने कर दी। टाइम उसने कितने कितने से स्टार्ट किया है? टू से। तो जब हम ए एम निकालेंगे तो हम क्या करेंगे, एम के करस्पॉन्डिंग पॉइंट क्या है? फाइव, और ए के करस्पॉन्डिंग पॉइंट क्या है? जीरो नहीं है, टू है। ये तो हमने स्टार्टिंग में डिस्कस किया था। क्यों भाई, ये बात समझ में आई कि नहीं आई बताइए। देख लो टाइम कहां से स्टार्ट हो रहा है, टू से, जीरो से स्टार्ट नहीं हो रहा है, जीरो से तो डिस्टेंस स्टार्ट हो रहा है। तो जब हम ए एम निकालेंगे तो यहां पर गलती हो गई देखने में ग्राफ को, एम के करस्पॉन्डिंग पॉइंट फाइव है और ए के करस्पॉन्डिंग पॉइंट कितना है, टू है, तो फाइव माइनस टू कितना हो जाएगा, थ्री। अब सही है, ठीक। तो बी एम कितना हो गया, थ्री। क्या एक्स एक्सेस पे क्या चल रहा है, टाइम, टाइम की यूनिट क्या है, सेकंड। ठीक, तो बी एम कितना है, थ्री सेंटीमीटर, और ए एम कितना है, थ्री सेकेंड। सेकेंड थ्री से थ्री कैंसिल, आंसर कितना आएगा, वन, क्या सेंटीमीटर पर सेकेंड। आया कि नहीं आया बताइए। अगला सवाल, बी से सी तक का स्लोप निकालना, भाई देखते बता दो, बी से सी तक का स्लोप, बी से सी तक की स्पीड कितनी आ जाएगी,
जीरो।
जीरो, क्योंकि स्लोप कैसा है, ये बी से सी तक की जो ग्राफ है वो एक्स एक्सिस के पैरेलल है, तो स्लोप जीरो है, तो स्पीड कितनी हो जाएगी, जीरो। और सीधी साफ बात है, ध्यान से चेक करो, फाइव सेकंड से लेके सेवन सेकंड तक ये बॉडी चलती नहीं है। ओरिजिन से थ्री, उसका डिस्टेंस कितना है, थ्री है। फाइव सेकंड पे भी थ्री डिस्टेंस पे, सिक्स सेकंड पे भी थ्री डिस्टेंस पे, सेवन सेकंड पे भी थ्री डिस्टेंस पे। यानी कि कहानी कुछ ऐसी चल रही है, एक घर है आपका, घर से कार खड़ी हुई है कितनी दूरी पे, थ्री मीटर पे या सेंटीमीटर पे, जो भी है भाई, ठीक है, और खड़ी की खड़ी है, यानी कि डिस्टेंस नहीं चेंज हो रहा है। तो डिस्टेंस नहीं चेंज हो रहा है यानी कि मोशन ही नहीं हो रहा है, तो जब मोशन ही नहीं हो रहा है तो कौन से बात की स्पीड। या आप दूसरे तरीके से देखो तो स्लोप कितना है, जीरो है। बीसी का स्लोप कितना है, जीरो है, क्योंकि बीसी टाइम एक्सेस के क्या है, पैरेलल है। ओके, तो इस तरीके से स्टूडेंट्स यहां पर क्या हो जाएगा बताइए, स्पीड भी जीरो हो जाएगी। अच्छा, जब आप जीरो लिख रहे हो यूनिट आप जरूर लिखिए, जीरो के साथ साथ यूनिट आप जरूर लिखोगे, ठीक। तो यूनिट कितनी हो जाएगी इसकी बताइए, सेंटीमीटर पर सेकेंड, ठीक, तो सेंटीमीटर पर सेकेंड। उसके बाद सी से डी, अब बच्चों देखो सी से डी तक फिर से टाइम बढ़ रहा है और डिस्टेंस भी इंक्रीज हो रहा है, यानी कि फिर से स्लोप आएगा। आप स्लोप कैसे निकालोगे, पहले इतना कर लो, देख लो, और कोई डाउट हो तो बताओ, फिर मैं आपको लास्ट पार्ट कराता हूं इसका। कर लिया है, हो जाएगा। चलो अब देखिए, अब इसका पार्ट थ्री, तो पार्ट थ्री में आप क्या करोगे, पॉइंट डी से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे सामने, और पॉइंट डी से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे यहां पर, करा हुआ है इन्होंने। फिर पॉइंट सी से हम क्या करेंगे, क्योंकि सी से डी तक के लिए निकालना है, तो सी से एक पैरेलल लाइन ड्रॉ करोगे, ये ऐसे ही एक्स एक्सिस के पैरेलल, ऐसे। तो ये इस पॉइंट पे कट करेगा, इसका कुछ नाम रख दो लेट से ई। अब ट्रायंगल डी ई सी में स्लोप निकालो, तभी तो आपको सी से डी तक का स्पीड आएगा। तो स्पीड कैसे निकलेगा? स्लोप से। कौन से स्लोप से? Slope of the graph from C to D. D के करस्पॉन्डिंग क्या है? सेवन। अरे समझ रहे हो ना भाई, कौन से ट्रायंगल मिल रहे हैं? डी ई सी में। स्लोप का फॉर्मूला क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो परपेंडिकुलर कितना है? डी ई, और बेस कितना है? सी ई। डी ई कितना है? डी के करस्पॉन्ड कितना है? सेवन माइनस ई के करस्पॉन्ड कितना है? थ्री। ठीक, सीई की लेंथ कैसे निकालोगे? सीई की लेंथ कैसे निकालोगे? ई के करस्पॉन्ड नाइन और माइनस सी के करस्पॉन्ड सेवन। ऊपर कितना आएगा? सेवन माइनस थ्री फोर, और नीचे नाइन माइनस सेवन कितना होता है? टू। आंसर कितना आ जाएगा? टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, two upon one, two centimetre per second. कोई डाउट है बताइए? कोई डाउट है स्टूडेंट्स बताइए? बिल्कुल सही आंसर है। उसके बाद अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। ग्राफ वाले क्वेश्चन कर रहे हैं सारे, ठीक है ना। चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फिफ्टी फोर्थ। ओके, अभी तक जितना पढ़ाया है वो सारी चीजें यहाँ पर आपको मिलेंगी। कह रहा है what can you say about the motion of the body if, आप किसी बॉडी के मोशन के बारे में क्या कह सकते हैं? पार्ट ए का आंसर देना है। It's displacement time graph. सुन लो, आपको डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ बोले, डिस्टेंस टाइम ग्राफ बोले या पोजीशन टाइम ग्राफ बोले, बात सेम है। सुन लो ध्यान से, डिस्टेंस टाइम ग्राफ बोले, डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ बोले या पोजीशन टाइम ग्राफ बोले, बात सेम है। ठीक, कह रहा है its displacement time graph is a straight line, यानी कि ऐसा है। ठीक, डिस्टेंस टाइम ग्राफ अगर स्ट्रेट लाइन है तो ये कैसा मोशन है, पूछ रहा है आपसे। क्वेश्चन तो यही है ना, what can you say about the motion of an object if its displacement time graph is a straight line. बताइए कैसा मोशन है ये, जल्दी से, कैसा मोशन है? नहीं पता, यूनिफॉर्म मोशन है।
यूनिफॉर्म।
ठीक, अच्छा अगर ये यूनिफॉर्म मोशन है तो ध्यान देना जरा, मैं आपसे यहाँ पर कुछ सवाल करूंगा। तो ये पहली बात तो यूनिफॉर्म मोशन यानी कि इक्वल डिस्टेंस में equal, sorry equal interval of time में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा होगा। ठीक, वेलोसिटी के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं, इसकी वेलोसिटी या स्पीड, बात सेम है। तो वेलोसिटी या स्पीड कांस्टेंट है कि नहीं कांस्टेंट है, बताओ जल्दी से। स्पीड या वेलोसिटी इसकी कांस्टेंट है कि नहीं कांस्टेंट है, बताइए, यस और नो?
यस सर है।
हाँ, वेलोसिटी या स्पीड इसकी कांस्टेंट है। क्यों? क्योंकि इसका स्लोप कांस्टेंट है। किसी भी पॉइंट पे इसका स्लोप निकाल लो, ठीक है। ये देखिए जितना इसका स्लोप, अब इस पॉइंट पे निकालोगे तो यहाँ से एक पैरेलल लाइन ड्रॉ करोगे उतना ही स्लोप है, इस पॉइंट पे पैरेलल लाइन ड्रॉ करोगे उतना ही स्लोप है। तो हर एक पॉइंट पे इसका स्लोप क्या है, सेम है, इसलिए इसकी वेलोसिटी या स्पीड क्या है, कांस्टेंट है। ठीक, तो स्पीड क्या है इसकी? कांस्टेंट है। ये भी लिखना है, दोनों बातें आप लिख दीजिएगा। यूनिफॉर्म मोशन है, स्पीड कांस्टेंट है, ठीक। Second, its velocity time graph is a straight line. अगर velocity time graph straight line है तब क्या होगा? ठीक, वेलोसिटी टाइम ग्राफ, यहाँ वेलोसिटी लिया, यहाँ टाइम लिया, ठीक। अगर ये स्ट्रेट लाइन है इस तरीके से, बताओ कैसा मोशन है ये?
Uniform acceleration.
हाँ, वेरी गुड, वेरी गुड, तुम पढ़ के आते हो भाई, ठीक है, वेरी गुड, ठीक। इसका मतलब यूनिफॉर्मली एस्केलेटेड मोशन है, वेरी गुड, पहचान गया। देखो ये यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन है। जिसको नहीं समझ में आया तो आप ओल्ड क्लासेस को टू क्रॉस पे जाके देखिए, यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन याद है? तो यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन का मतलब क्या है कि एक्सेलरेटेड तो है, यानी कि वेलोसिटी चेंज हो रही है, टाइम बढ़ रहा है तो वेलोसिटी भी इंक्रीज हो रही है, ठीक। तो वेलोसिटी में चेंज आ रहा है, यानी कि एक्सेलरेटेड तो है बट यूनिफॉर्म तरीके से, मतलब इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल अमाउंट में वेलोसिटी इंक्रीज कर रही है, इक्वल अमाउंट ऑफ इंटरवल में, इक्वल, सॉरी, इक्वल, हाँ, इक्वल टाइम इंटरवल में इक्वल अमाउंट में वेलोसिटी इंक्रीज कर रही है, यानी कि एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, क्योंकि इसका जो स्लोप है फिक्स है। वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप आपको क्या बताता है? एक्सेलरेशन, याद है? वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप आपको क्या बताता है? एक्सेलरेशन। तो इसका एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, तो इसका जो ए है, ए का मतलब एक्सेलरेशन, वो क्या है? कांस्टेंट है। चेक कर सकते हो आप, ये वाले पॉइंट पे जितना स्लोप यहाँ था उतना ही यहाँ, ये वाले पॉइंट पे जितना स्लोप यहाँ था उतना ही यहाँ, ये वाले पॉइंट पे जितना स्लोप, समझ गए? कोई डाउट है? स्लोप इसका फिक्स है, एनी डाउट? तो ये सेकंड वाले का आंसर हमने कर दिया, क्या यूनिफॉर्मली एस्केलेटेड मोशन है, एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, बस और क्या। ओके करेक्ट। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 55 देखिए, कह रहा है a body with an initial velocity x move with a uniform acceleration y, plot its velocity time graph. ठीक है स्टूडेंट्स, ध्यान से सुनो क्या कह रहा है। कह रहा है कि a body with initial velocity x, एक बॉडी है उसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है? एक्स है। जरा समझिएगा बात को, मतलब जब ऑब्जर्वर ने उसको देखा, किसको? ऑब्जेक्ट को, जैसे ही ऑब्जेक्ट को ऑब्जर्वर ने देखा तुरंत उसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी? एक्स थी। सुन लो, इनिशियल वेलोसिटी जीरो नहीं है, सुन लो ध्यान से, कितनी है? एक्स। जहां पर एक्स क्या है? कोई नंबर है, एक्स कोई नंबर होगा जहां पर, बात समझ में आई कि नहीं आई? जहां पर एक्स क्या है? कोई नंबर है, ठीक है ना, ओके। तो आप इसका ग्राफ देखो कैसे बनाओगे। कुछ लोग सोच रहे होंगे किसका ग्राफ ऐसे बन जाएगा। अच्छा, किसके वर्सेस किसके ग्राफ, ग्राफ बनाना है? वेलोसिटी वर्सेस टाइम का। ये देखो पढ़ लो, plot the graph of velocity versus time. Okay, यहाँ वेलोसिटी यहाँ टाइम, तो ऐसा बनाओगे गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखो, यहाँ time t is equal to zero है, time t is equal to zero पे वेलोसिटी कितनी है? जीरो है। लेकिन ऐसा नहीं है हमारे क्वेश्चन में। वेलोसिटी कितनी दी उसने? एक्स दे दी। अब कुछ लोग बोलेंगे एक्स की वैल्यू जीरो हो सकती है, हाँ हो सकती है, लेकिन हमारी क्या जिम्मेदारी है कि हम एक्स की कुछ ना कुछ वैल्यू लेके तब बनाएं। मतलब।
ऐसा ग्राफ नहीं बनेगा। तो ग्राफ कैसा बनेगा, ऐसा बनेगा। ये टाइम है और ये वेलोसिटी है, तो ग्राफ ऐसे करके बनेगा। यानी कि जब हमने कहां पर चेक किया, time t is equals to zero पे चेक किया, यहां जैसे ही ऑब्जर्वर ने उसको देखा, मैंने आपको वो एग्जांपल दिया था ना कि रोड के किनारे खड़े होकर आप अपने दोस्तों से बात कर रहे हो और अचानक से आपके सामने से कोई कार निकली, वही वाली कंडीशन है। आप ऐसे बातें कर रहे हो, जैसे ही आपने इसको देखा ऑब्जेक्ट को, तुरंत ऑब्जेक्ट के पास जैसे आप देखते हो टाइम कितना सेट कर दोगे, t is equals to zero, तो time t is equals to zero set कर दिया हमने, और उस टाइम हमने ऑब्जेक्ट को देखा तो उसकी वेलोसिटी कितनी थी, x थी। समझ लो, यानी कि यहाँ नंबर लिखे रहते थे ना वन टू थ्री फोर, तो यहाँ x लिखा हुआ है, समझ लो वाई एक्सिस पे। ये वाली लेंथ कितनी है, x है। अब समझ में आया, time t is equals to zero पे वेलोसिटी कितनी है, x है। कोई डाउट है बताइए? हाँ, हम move with the uniform acceleration y, यानी कि ऐसे करके ग्राफ बनेगा और इसका एक्सेलरेशन y दिया हुआ है, जिससे हमें कोई मतलब है नहीं। यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, y कांस्टेंट है, मतलब ये जो y दिया ये क्या है, इसका स्लोप है। Y क्या है, इसका स्लोप है, है ना। और अगर आपको कुछ ज्यादा वो करना हो तो आप समझ लो स्लोप निकाल के दिखा दो भाई, क्या दिक्कत है। दो पॉइंट चूज कर लो, ए और बी, एक यहां से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो, एक यहां से ड्रॉ कर दो, बी से एक पैरेलल लाइन ड्रॉ कर दो, ये वाला पॉइंट एम मिलेगा, ट्रायंगल ए एम बी में स्लोप निकाल दो, वही इसका एक्सेलरेशन होगा, तो एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यानी कि A M by B M, और यही एक्सेलरेशन किसके इक्वल हो जाएगा, इसकी वैल्यू दी हुई है, वाई के इक्वल हो जाएगा, बस खत्म। क्या दिक्कत है, यानी कि ए एम और बी एम का जो रेशियो है, A M by B M कितना आ जाएगा, वाई आ जाएगा, बस खत्म। ठीक, लेकिन मोटी मोटी बात है, ग्राफ बस आपको उतना ही बनाना है, ऐसे बनाना हो ऐसे बना सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं। ठीक, इसको आप अच्छी तरीके से देख लो, कोई डाउट हो तो बताओ, फिर मैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन कराता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स, कह रहा है given alongside the velocity time graph of a moving body, है ना, ये ग्राफ आपको दिया हुआ है, कह रहा है velocity of the body at point C. हाँ भाई, पॉइंट सी पे बॉडी की वेलोसिटी कैसी कितनी है, तो पॉइंट सी से क्या करोगे, वाई एक्सिस पे वेलोसिटी पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे, तो आंसर कितना आ रहा है, फोर्टी आया। तो पॉइंट सी पर वेलोसिटी कितनी है, फोर्टी किलोमीटर पर आवर, और पॉइंट सी पे टाइम कितना है, सिक्स, यानी कि जब सिक्स आवर्स निकल गए, टाइम कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, जीरो से, तो जब जर्नी हो रही होगी कोई और सिक्स आवर्स निकल गए, तो सिक्स आवर्स जैसे ही कंप्लीट हुए उस टाइम वेलोसिटी कितनी थी, फोर्टी किलोमीटर पर आवर। तो पॉइंट सी पर वेलोसिटी कितनी है, फोर्टी किलोमीटर पर आवर। ठीक, उसके बाद कह रहा है acceleration acting on the body between A and B. ठीक, ए और बी के बीच में कितना एक्सेलरेशन है, तो ए और बी के बीच में एक्सेलरेशन निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ए और बी के बीच में स्लोप निकालेंगे, और स्लोप कैसे सिखाया है, बी से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे एक्स एक्सिस पे, और ए से एक ड्रॉ करेंगे एक्स एक्सिस पे, फिर बी से ड्रॉ करेंगे एक्स एक्सिस के पैरेलल और ए से ड्रॉ करेंगे, तो ये एक ट्रायंगल बनेगा, ये वाला पॉइंट एम, तो ट्रायंगल ए एम बी में, ए एम बी में स्लोप निकाल लो, In triangle A M B slope निकाल लीजिए, वही आपकी क्या होगी, एक्सेलरेशन होगा। परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यानी कि बी एम अपॉन में ए एम। चलो देख लो एक्सेलरेशन कैसे आएगा। बी एम कैसे निकलेगा, बी के करस्पॉन्डिंग 40 और एम के करस्पॉन्डिंग 20, ठीक, तो 40 माइनस 20 डिवाइडेड बाय ए एम, ए के करस्पॉन्डिंग 0 और एम के करस्पॉन्डिंग 3, तो 3 माइनस 0 कितना आएगा, 40 माइनस 20 कितना होता है, 20, 20 बाय 3 माइनस 0 3, यानी कि 20 बाय 3। अब इसको आप सॉल्व कर लेना, डेसिमल में आ जाएगा और आंसर किसमें आएगा, एक्सेलरेशन का यूनिट क्या होता है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर, लेकिन यहाँ पर हमको वाई एक्सिस पे किलोमीटर पर आर और एक्स एक्सिस पे आर दिया है, तो किलोमीटर पर आर स्क्वायर आएगा यहाँ पर आंसर। वेलोसिटी की यूनिट अपॉन में टाइम की यूनिट, तो यहाँ पर क्या आएगा, कहाँ पर लिखूं, पहले इसको सॉल्व कर लो, आता है करना। 20 डिवाइडेड बाय 6 कितना हो जाएगा, 6 पॉइंट समथिंग समथिंग आएगा, बताइए। यहाँ डिवाइड कर लेते हैं, 20 डिवाइडेड बाय 6 कर लो, 6 कह रहा हूँ, आई एम वेरी सॉरी, 3, तो सिक्स, थ्री सिक्स एटीन, यहाँ 2 आएगा, डेसिमल की हेल्प से 0 लगाओगे तो ये 6.66 आता चला जाएगा, ठीक। ऐसे डिवीजन मैंने चैप्टर नंबर 1 में सिखाया आपको, 6.666 ऐसे आता चला जाएगा, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, 6.67 क्या kilometre per hour square. Unit नहीं निकालना आया तो देख लो आप, यूनिट ऊपर रखेंगे unit kilometre per hour velocity का, और नीचे रखेंगे आर में, आर से आर मल्टीप्लाई होगा तो आंसर क्या आएगा, किलोमीटर और नीचे आर का square, R into R, R का square, kilometre per hour square. ठीक है स्टूडेंट्स, ग्राफ में जो यूनिट्स दिए हैं उसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर देना है, ज्यादा टेंशन नहीं लेना है, ठीक है ना, ओके। तो ये चीज है, करेक्ट। अब नेक्स्ट देखिए जरा, नेक्स्ट क्या क्वेश्चन, इसको पहले देख लो अच्छे से, फिर मैं आपको नेक्स्ट पार्ट बताऊंगा। देख लीजिए अच्छे से, देख लिया। नेक्स्ट देखो, अब हमको क्या कह रहा है इसी क्वेश्चन में, acceleration acting on the body between B and C. तो बी से सी के बीच में कितना एक्सेलरेशन एक्ट कर रहा है, इसको मैं हटा रहा हूं, ठीक है ना। बी से सी के बीच में बताओ, ये तो बहुत ईजी है, बी से सी, बी से सी टाइम एक्सेस के पैरेलल है, बताइए स्लोप कितना आ रहा है, जीरो, तो एक्सेलरेशन कितना होगा बताइए स्टूडेंट्स। बी से सी एक्सेलरेशन कितना होगा, जीरो। क्यों, कोई पूछेगा क्यों, कहते ना बी से सी तक वेलोसिटी नहीं चेंज होती है। थ्री आर पे देखा तब भी वेलोसिटी 40 है, फोर आर पे देखा तब भी वेलोसिटी 40 है, फाइव आर पे देखा तब भी वेलोसिटी 40 है, सिक्स आर पे देखा तब भी 40 है। तो बी और सी के बीच में एक्सेलरेशन कितना है, जीरो, बी से सी तक। तो acceleration of the body between B and C is zero. Acceleration क्या है, जीरो, क्या, kilometre per hour square. A का मतलब acceleration, A is equal to zero kilometre per hour square, ठीक।
अब मैं आपसे सवाल पूछता हूं यहीं पर एक, ठीक है, मेरा क्वेश्चन सुनो। मैं आपसे ये सवाल पूछता हूं कि सी से लेके डी तक, मेरा सवाल है, उसने नहीं दिया, मैं पूछ रहा हूं, सी से डी तक एस्केलेशन कितना है? पॉजिटिव आएगा नेगेटिव आएगा? जल्दी बताओ। सी से डी तक नेगेटिव आएगा, क्यों? क्योंकि ये देखो सी के करस्पॉन्डिंग टाइम कितना है, सिक्स है, और डी के करस्पॉन्डिंग टाइम कितना है, एट है। तो जब सिक्स से एट आर के बीच में चेक करोगे तो वेलोसिटी क्या कर रही है, डिक्रीज। चेक कर लो, सिक्स पे वेलोसिटी कितनी है, फोर्टी, सेवन पे वेलोसिटी कितनी हो गई, ट्वेंटी, और एट पे कितनी हो गई, जीरो। आया पढ़ना ग्राफ? सिक्स पे वेलोसिटी कितनी है, फोर्टी, सेवन पे वेलोसिटी कितनी है, ट्वेंटी, और एट पे वेलोसिटी कितनी है, जीरो। ठीक, तो वेलोसिटी डिक्रीज होकर जीरो हो गई, बॉडी रेस्ट पे आ गई, तो डिसेलरेशन तो होगा। तो हम कौन सा ट्रायंगल पकड़ेंगे, ये वाला ट्रायंगल, ये वाला। इसमें आप स्लोप निकाल दो, यही अंदर वाला स्लोप निकाल दो, आपको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक्चुअल में वो स्लोप बाहर वाला, मतलब साइन लगा देंगे नेगेटिव का। ठीक, तो ये निकालोगे परपेंडिकुलर अपॉन बेस से, यानी कि सी और ये वाले पॉइंट का नाम रख दो मान लो एम, तो C M upon M D. ठीक, तो सी से डी तक acceleration, acceleration from C to D, A C D का मतलब acceleration from C to D क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यानी कि C M upon M D, और आगे माइनस लगा दोगे क्योंकि ये नॉलेज आपको है पता क्या कि स्लोप कैसा है, नेगेटिव है। क्यों? क्योंकि बॉडी की वेलोसिटी क्या कर रही है, डिक्रीज कर रही है, ठीक है ना। तो माइनस, अब सी एम, सी के करस्पॉन्डिंग फोर्टी। अच्छा एक चीज का ध्यान रखिएगा बच्चों, इस सी एम को ब्रैकेट में रखना, या आप एक काम करो ज्यादा टेंशन मत लो, अभी माइनस मत लगाओ, जो फाइनल आंसर आएगा उसमें माइनस लगा देना। अभी आप बस परपेंडिकुलर अपॉन बेस कर दो, ठीक। तो ये परपेंडिकुलर सी के करस्पॉन्डिंग फोर्टी और माइनस एम के करस्पॉन्डिंग जीरो अपॉन में एम डी, एम के करस्पॉन्डिंग टाइम कितना है सिक्स और डी के करस्पॉन्डिंग eight, eight minus six, forty minus zero forty और अपॉन में एट माइनस सिक्स कितना होता है टू, फोर्टी अपॉन टू कितना होता है ट्वेंटी, क्या किलोमीटर पर आर स्क्वायर, और आंसर आएगा माइनस में। तो आंसर कितना आ रहा है, सी से डी तक का एस्केलेशन कितना आ रहा है, उसने एस्केलेशन पूछा है तो acceleration minus twenty kilometre per hour square. लेकिन अगर उसने रिटार्डेशन पूछा होता यहीं पर, क्या पूछा होता अगर उसने रिटार्डेशन, तो हम माइनस नहीं लगाते, रिटार्डेशन का मतलब ही है नेगेटिव एस्केलेशन, ठीक है। तो हम ओनली क्या लिखते हैं, twenty kilometre per hour square. इसको अच्छी तरीके से देख लीजिए, कोई डाउट हो तो बताइए, देख लीजिए अच्छी तरीके से इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि the speed time graph of an ascending passenger lift is given alongside, what is the acceleration of the lift. Okay, तो ठीक है, कोई लिफ्ट है वो एस्केलेट हो रही है इस तरीके से ऊपर जा रही है ना, तो द स्पीड टाइम ग्राफ दिया हुआ है असेंडिंग पैसेंजर लिफ्ट का alongside, what is the acceleration lift during the first two second. ठीक है, तो फर्स्ट टू सेकंड का यानी कि जीरो से लेकर टू सेकंड तक का एस्केलेशन कितना है, तो हम क्या करेंगे, ट्रायंगल का नाम रखेंगे। सपोज ये वाला पॉइंट ए है ये वाला बी है और ये वाला सी है बेटा, है ना। तो फर्स्ट टू सेकंड में, यानी कि यहाँ से यहाँ तक देखोगे बस आप, यहाँ टाइम चल रहा है और यहाँ वेलोसिटी चल रही है मीटर पर सेकंड में, और टाइम क्या चल रहा है सेकंड में, या स्पीड चल रही है यहाँ पर, जो बोलना बोल दो, ठीक है। तो स्टार्टिंग के टू सेकंड में कौन सा ट्रायंगल पकड़ोगे, समझदार हो अब तो, ए बी सी, बताओ सही है ना। ये ट्रायंगल पकड़ के ए बी सी स्लोप निकाल दीजिए। स्लोप का फॉर्मूला क्या होता है बताइए, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर कितना है बी सी अपॉन ए सी, क्योंकि स्पीड टाइम ग्राफ का आप क्या निकालोगे स्लोप, तो एस्केलेशन आ जाएगा। अब बीसी कैसे निकालोगे, बी के करस्पॉन्डिंग पॉइंट क्या है 4.6 माइनस सी के करस्पॉन्डिंग पॉइंट कितना है 0, अपॉन में ए के करस्पॉन्डिंग 0 और सी के करस्पॉन्डिंग 2, 2 माइनस 0 कितना आ जाएगा 4.6 माइनस 0 कितना होता है 4.6 और डिवाइडेड बाय 2 माइनस 0 होता है 2, और 4.6 बाय 2 करोगे कितना आ जाएगा 2.3। 2.3 क्या वाई एक्सेस की यूनिट मीटर पर सेकंड और एक्स एक्सेस की second, metre per second upon second, metre per second square. Answer positive में आ रहा है। आंसर पॉजिटिव में क्यों आ रहा है, क्योंकि ए से बी तक क्या हो रहा है, जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है वेलोसिटी इंक्रीज हो रही है या स्पीड इंक्रीज हो रही है, सही है, स्पीड इंक्रीज हो रही है, लिफ्ट की स्पीड इंक्रीज हो रही है ए से ए से बी के बीच में या जीरो से टू सेकंड के बीच में स्पीड इंक्रीज हो रही है, यानी कि बॉडी एस्केलेट हो रही है, यानी कि वो जो भी लिफ्ट है वो एस्केलेट हो रही है, उसकी स्पीड इंक्रीज हो रही है। कौन से रेट से, 2.3 मीटर पर सेकंड पर सेकंड के रेट से। ओके, ये हो गया। अगला सवाल क्या पूछा उसने, between second and tenth second. अब बताओ सेकंड एंड टेंथ सेकंड, मैं कलर थोड़ा सा चेंज कर रहा हूं अगर आपको दिख जाए तो। सेकंड सेकंड तो यहां से स्टार्ट हो रहा है और टेंथ सेकंड यहां पे स्टार्ट हो, मतलब समझ रहे हो ना, सेकंड सेकंड यहां पर एंड हो रहा है, अब थर्ड सेकंड स्टार्ट होगा और टेंथ सेकंड यहां से स्टार्ट हो रहा है, सॉरी यहां से इलेवेंथ स्टार्ट हो रहा है, टेंथ यहां पर एंड हो रहा है, तो आपको यहां से यहां के बीच में देखना आपको, ठीक। तो ये जाओगे तो ये देखो वेलोसिटी कितनी 4.6, यहां पर जाओगे तब भी कितनी 4.6, यहां पे जाओगे तब भी, सो सेकंड सेकंड और टेंथ सेकंड के बीच में ये ये मिलेगा आपको पोर्शन। सपोज ये वाले पॉइंट का नाम है एल, तो बी एल ग्राफ को देखोगे, बताओ ये तो टाइम एक्सेस के पैरेलल है, कोई डाउट है भाई, चेक करो ना। सेकंड सेकंड पे भी उतनी वेलोसिटी 4.6, थर्ड सेकंड पे भी उतनी है, फोर्थ पे भी उतनी है, सिक्स्थ पे भी उतनी है, सेवन्थ पे भी उतनी है, एट्थ पे भी उतनी है, तो क्या आंसर आएगा बताइए। हाँ, एस्केलेशन टू से टेन सेकंड के बीच में कितना है, जीरो है, तो सेकंड वाले का आंसर आ रहा है कितना, A is equals to zero. क्या यूनिट मत लिखना भूलना, मीटर पर सेकंड स्क्वायर। थर्ड वाले का during last two second, last two second में, अब लास्ट टू सेकंड का मैं आपको दिखाता हूं, देखिए लास्ट टू सेकंड का कैसे, लास्ट टू सेकंड टेन से ट्वेल्व तक होंगे भाई, टेन से इलेवन हो गया एक सेकंड और इलेवन से ट्वेल्व हो गया एक सेकंड, टोटल हो गए टू टू सेकंड्स। तो लास्ट टू सेकंड में आपको ये वाला ट्रायंगल देखना पड़ेगा।
ये वाला नाम रख दो पी क्यू आर। अब बताओ क्या हो रहा है, डिसेलरेट हो रहा है या एक्सेलरेट हो रहा है? स्पीड डिक्रीज हो रही इंक्रीज हो रही, बताइए। डिक्रीज है ना। ये देखिए एक्स एक्सिस के साथ ऑब्ट्यूज एंगल बना रहा है, क्लास में पढ़ाया है, तो नेगेटिव स्लोप आएगा, यानी कि नेगेटिव एक्सेलरेशन आएगा, यानी कि ब्रेक लग रहा होगा बॉडी में, लिफ्ट में ब्रेक लग रहा है, वो रुकने वाली है। तो पहले उसकी स्पीड तेज हुई, फिर स्पीड, भाई लिफ्ट से आप जाते हो तो क्या होगा, लिफ्ट जब ऊपर जा रही तो पहले स्पीड पकड़ती है, फिर स्पीड कांस्टेंट हो जाती है, पहले स्पीड पकड़ ली है वो, स्पीड आ रही है उसमें, फिर कांस्टेंट हो जा रही है स्पीड, फिर क्या हो रहा है, धीरे हो जा रही है ना। ये देखिए धीरे होके स्टॉप हो जाएगी। कितने कितने टाइम पे रुक रही है, ट्वेल्व सेकंड पे रुक जा रही है, स्टॉप हो जा रही है, वेलोसिटी स्पीड जीरो हो जा रही है उसकी। चेक कर लो, जैसे ही ट्वेल्व सेकंड कंप्लीट हो जाएंगे स्पीड हो जाएगी उसकी जीरो। तो अब इसका स्लोप निकाल लो, कैसे निकालोगे इसका स्लोप? लास्ट टू सेकंड में acceleration, acceleration in last two seconds कितना आ जाएगा बताइए? परपेंडिकुलर अपॉन बेस, पी के करस्पॉन्डिंग पॉइंट 4.6 और ये वाला क्यू के करस्पॉन्डिंग पॉइंट 0, 4.6 माइनस 0 डिवाइडेड बाय टाइम कितना हो जाएगा, आर के करस्पॉन्डिंग पॉइंट 12 और क्यू के करस्पॉन्डिंग, मतलब ये वाला लेंथ कितना होगा, 2 ही तो होगा, 12 माइनस 10 2, ठीक, तो अपॉन में 2 आ जाएगा, 4.6 अपॉन 2 फिर से आ गया, लेकिन आंसर कैसे देंगे, माइनस में इस बार, minus two point three metre per second square, ठीक। मतलब जितनी जि, जिस रेट से स्टार्टिंग में वो एस्केलेट स्पीड में चेंज हो रहा था, क्योंकि स्टार्टिंग वाले का भी आंसर क्या आया था मेरे ख्याल से 2.3, लेकिन वो पॉजिटिव आया था, यानी कि स्पीड 2.3 मीटर पर सेकंड पर सेकंड के रेट से इंक्रीज हो रही थी। अभी क्या हो रहा है, लास्ट टू सेकंड में स्पीड 2.3 मीटर पर सेकंड पर सेकंड के रेट से क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, ठीक है ना। यही है बस, इसको देख लीजिए अच्छे से, कोई डाउट हो तो बताइए, फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। देख लीजिए नाउ स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को देखिए, from P to Q its motion is uniformly decelerated. ये देखिए ये सवाल पूछ रहे हैं, क्वेश्चन पूछा है इन्होंने from P from P to Q, है ना, मतलब यहाँ से यहाँ पूछ रहे हो ना, अब तो मैं भूल भी गया किसका क्या नाम रखा था। पी टू क्यू यहीं से यहीं तक पूछ रहे हो, यूनिफॉर्मली डिसेलरेटेड, हाँ। आंसर कितना आ रहा था इस ट्रायंगल के लिए, कलर चेंज कर देता हूँ, पी से क्यू तक के लिए क्या आ रहा था answer, A is equals to minus two point three metre per second square, minus का मतलब डिसलेटेड है, तो पी से क्यू तक यूनिफॉर्मली डिसलेटेड मोशन है, सही बात है। यानी कि यूनिफॉर्मली डिसलेटेड मोशन का मतलब क्या है कि velocity equal interval of time में इक्वल अमाउंट में डिक्रीज कर रही है। इसका क्या मतलब है, minus two point three metre per second square का मतलब, इसका मतलब है Minus two point three metre per second per second, यानी कि हर एक सेकेंड टू मीटर पर सेकेंड के रेट से वेलोसिटी डिक्रीज कर रही है, यानी कि पर यूनिट टाइम में two point three metre per second velocity decrease हो जाती है। ठीक, और आप देख भी सकते हो टेंथ सेकेंड पे कितनी थी, फोर पॉइंट सिक्स, इलेवेंथ सेकेंड पे देखो वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, यहाँ पर ग्राफ पढ़िए ना, ये इलेवन सेकेंड पे कितनी हो गई बताओ। अच्छा बहुत सही आ नहीं रहा है, फोर पॉइंट सिक्स से टू पॉइंट थ्री डिक्रीज करेगी। हाँ ये ग्राफ बहुत सही नहीं आ रहा है यहाँ पर, है ना, लेकिन जब आप देखो, हाँ या मतलब बहुत सही ग्राफ नहीं आ रहा, यहाँ पर कट करेगा ये, यहाँ पे कट करेगा, यहाँ कहीं। जब यहाँ से लेके आओगे सामने तो ये वापस कहाँ आएगा, टू पॉइंट थ्री के आसपास, यानी कि इलेवन सेकेंड पे वेलोसिटी कितनी हो गई उसकी, टू पॉइंट थ्री। कैसे, फोर पॉइंट सिक्स से डिक्रीज हो गई कितनी हो गई, टू पॉइंट थ्री, और फिर नेक्स्ट वन सेकेंड में फिर से टू पॉइंट थ्री डिक्रीज हो गई तो कितनी हो गई, जीरो। आया कि नहीं आया बताइए, समझ में आई बात। देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है a car is moving on a straight road with uniform acceleration, the speed of the car varies with the time. ये टाइम दिया हुआ है, नीचे स्पीड दी हुई, ग्राफ प्लॉट करना है और आंसर देना है, तो ध्यान से चेक करो। ये वाई एक्सिस है इसका, ये एक्स एक्सिस है, और एक्स एक्सिस पे हम लोग टाइम दिखाएंगे, टाइम इन सेकेंड्स, और वाई एक्सिस पे हम क्या दिखाएंगे, speed in metre per second. यहाँ लिख दे रहा हूँ, समझ जाना। ठीक, क्या क्या है, टाइम जीरो है, टू है, तो एक, एक, एक काम करते हैं, वन वन सेंटीमीटर के गैप पे ले लेते हैं ना। यहाँ तो सबको जीरो होगा, स्पीड भी जीरो, टाइम भी जीरो, सॉरी स्पीड भी जीरो, टाइम भी जीरो। ठीक, तो यहाँ पे हम लेंगे कितना टाइम, टू फोर सिक्स एट टेन। ठीक है, ठीक ले लो। यहाँ टाइम टू फोर सिक्स टेन, ठीक, सिक्स के बाद एट है ना। एक काम करें और थोड़ा बड़ा बड़ा ले लें, समझ में आ जाएगा, रुक जाओ, ऐसे ले लेते हैं, वन सेंटीमीटर में वन का गैप ले लें या टू का लेना है, जैसे लेना ले लो, कैसे भी ले लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। टू फोर सिक्स एट टेन आ जाएगा। ठीक है, ये देखो यहाँ ले रहा हूँ मैं टू, फिर यहाँ ले रहा हूँ मैं फोर, फिर यहाँ ले रहा हूँ मैं सिक्स, यहाँ ले रहा हूँ एट, और यहाँ ले रहा हूँ मैं टेन। ये टाइम हो गया। वेलोसिटी देखो फोर एट, टाइम जीरो कहाँ पर है, यहाँ पर, समझ जाना ना, लिखा ये, ये लिखा है, समझ लो जीरो यहाँ पर।
ये ज़ीरो, ठीक। उसके बाद स्पीड क्या है, फोर एट फोर फोर का गैप चल रहा है, तो एक काम कर लो, यहाँ फोर लिखो, फिर यहाँ पर एट लिखो, फिर यहाँ ट्वेल्व लिखो, फिर यहाँ सिक्सटीन लिखो। अब छोटा हो जाएगा भाई ये, है ना, ग्राफ पेपर छोटा पड़ जाएगा मेरा, तो कोई बात नहीं, एक काम करते हैं, वन सेंटीमीटर के गैप पे four four, one centimetre is equals to four, four ले लेते हैं ना। अभी मैं स्केल लिख देता हूँ यहाँ पर, तो यहाँ क्या हो जाएगा फोर, फिर यहाँ क्या हो जाएगा आपका एट, फिर यहाँ क्या हो जाएगा आपका ट्वेल्व, फिर यहाँ सिक्सटीन, फिर यहाँ, फिर यहाँ ट्वेंटी फोर, सही है, बस यही है और क्या। अब स्केल लिख दो यहाँ पर, स्केल सबसे पहले ऑन एक्स एक्सिस देख लीजिए, यहाँ से एक्स एक्सिस पे क्या किया आपने, ये वन सेंटीमीटर है तो टू सेंटीमीटर पे टू, तो वन सेंटीमीटर पे वन सेकेंड लिया हमने, है ना। So on x axis one centimetre is equals to, या आप एक काम करो ना भाई, इतना लफड़ा क्यों कर रहे हो, वैसा ही कर लो जैसा, क्योंकि आपका ग्राफ पेपर भी तो छोटा होगा, आप वैसे ही कर लो, यहाँ टू कर लो, यहाँ फोर, यहाँ सिक्स, यहाँ एट और यहाँ टेन, यहाँ ट्वेल्व कर लो, हालांकि ट्वेल्व सेकेंड का कोई काम नहीं है बट फिर भी zero two four six eight ten और ये ट्वेल्व लिखा हुआ है। अब कर लो ऑन एक्स एक्सिस, बताइए क्या किया आपने एक्स एक्सिस पे, वन बिग डिवीजन या one centimetre is equals to two second हम दिखा रहे हैं ना, तो वन सेंटीमीटर में हम कितना टाइम दिखा रहे हैं, टू एस का मतलब टू सेकेंड्स, पूरा लिख दो कोई दिक्कत नहीं है। फिर ऑन वाई एक्सिस क्या कर रहे हैं, वाई एक्सिस पे वन यूनिट के गैप पे कितना लिया हमने, फोर, क्या metre per second, okay. So on y axis one centimetre is equals to कितना हो जाएगा, फोर क्या मीटर पर सेकेंड, करेक्ट, ये हो गया। अब क्या करेंगे यहां से, अब ड्रॉ करिए, टाइम जब जीरो है तो स्पीड कितनी है, फोर, तो टाइम जब जीरो है तो स्पीड फोर है, एक पॉइंट ये वाला मिलेगा। टाइम टू तो स्पीड कितनी, चेक करो ना, टाइम टू तो स्पीड कितना है एट, टाइम टू तो स्पीड कितना है एट, एक पॉइंट ये वाला मिलेगा। टाइम जब फोर है, टाइम कितना फोर तो स्पीड ट्वेल्व, तो टाइम जब फोर है तो स्पीड कितनी है ट्वेल्व, ट्वेल्व यहाँ मिलेगा। फिर क्या है, टाइम जब सिक्स है तो स्पीड सिक्सटीन, टाइम जब सिक्स है तो स्पीड कितनी है सिक्सटीन, यहाँ मिलेगा।
ठीक। फिर उसके बाद टाइम जब 8 है तो स्पीड 20, टाइम 8 तो स्पीड 20 यहां मिलेगा, ठीक। फिर क्या है, टाइम जब 10 है तो स्पीड 24, टाइम 10 तो स्पीड 24। ग्राफ ड्रॉ कर देंगे, इसके पीछे मत ले जाना ग्राफ, ये मत कर देना, क्योंकि ऐसा करोगे तो आप बोल रहे हो टाइम नेगेटिव में जा रहा है, टाइम नेगेटिव नहीं हो सकता है, ठीक। ये हो गया। अब सुनो इसने सवाल क्या पूछा आपसे, उसने बोला है कि draw the speed time graph by choosing a convenient scale, ये लिखी scale. From this graph first वाला पार्ट, इस ग्राफ को देख के आपको आंसर देना है। फर्स्ट आंसर क्या देना है, calculate the acceleration of the car. हाँ भाई एक्सेलरेशन निकालो कार का, ठीक, एक्सेलरेशन निकालो कार का। ऐसा क्वेश्चन शायद मैं कलेक्ट करा चुका हूँ आपको। तो एक्सेलरेशन निकालो कार का, ये ग्राफ टेन के बाहर भी जा सकता है, कोई दिक्कत है नहीं ऐसी, बनाना हो बना दो, छोड़ना हो छोड़ दो, ठीक। चलो तो एक्सेलरेशन कैसे निकालेंगे बताइए, स्लोप निकाल के, स्लोप के लिए कोई भी दो पॉइंट चूज कर लीजिए, एनी टू। तो स्लोप निकालने के लिए एक ये वाला पॉइंट ए और एक ये वाला पॉइंट बी, ठीक। ए से पैरेलल ड्रॉ करोगे एक्स एक्सिस के और ए से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे फोर पे आएगा, बी से परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे सिक्स पे आएगा, और बी से पैरेलल आपको ड्रॉ करना हो तो आप कर सकते हो ऐसे करके। और एक आपको पॉइंट मिलेगा यहाँ पर, let us से पॉइंट सी। अब ट्राइंगल ए बी सी में स्लोप निकाल लेंगे, वही आपका क्या हो जाएगा एक्सेलरेशन, क्योंकि Velocity Time Graph है या स्पीड टाइम ग्राफ है, स्पीड टाइम ग्राफ या Velocity Time Graph का जो स्लोप होता है वो हमको क्या देता है, एक्सेलरेशन देता है। एक्सेलरेशन क्या आ जाएगा बताइए, ट्राइंगल ए बी सी में परपेंडिकुलर अपॉन बेस यानी कि B C upon A C, B के करस्पॉन्डिंग ट्वेंटी माइनस सी के करस्पॉन्डिंग ट्वेल्व, तो बी सी की लेंथ हो जाएगी ट्वेंटी माइनस ट्वेल्व अपॉन में ए सी, ए के करस्पॉन्डिंग फोर और सी के करस्पॉन्डिंग eight, eight minus four, twenty minus twelve कितना होता है एट, और नीचे एट माइनस फोर कितना होता है, एट माइनस फोर फोर, फोर वन जा फोर टू जा, आंसर आ जाएगा कितना टू। क्या वाई एक्सिस पे मीटर पर सेकंड, यहाँ second, metre per second square, answer positive है, यानी कि स्पीड क्या कर रही है, इंक्रीज कर रही है। चेक कर लो, टाइम के बढ़ने के साथ साथ स्पीड इंक्रीज कर रही है, टाइम बढ़ रहा है स्पीड भी इंक्रीज कर रही है। तो पार्ट वन का आंसर कितना आ रहा है, acceleration of the car two metre per second square. इसका मतलब क्या है, टू मीटर पर सेकंड पर सेकंड के रेट से वेलोसिटी इंक्रीज कर रही है, यानी कि हर एक सेकंड में two metre per second velocity बढ़ जाएगी, ठीक। और सुनो, अब उसने पूछा calculate the distance travel by the car in ten second, ठीक है, टेन सेकंड में कार ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया ये हमको बताना है, करेक्ट। तो टेन सेकंड में कितना, One second. Now students, distance कैसे निकालते हैं? Speed Time Graph या Velocity Time Graph की हेल्प से डिस्टेंस कैसे निकालते हैं? एरिया अंडर द कर्व कैसे निकालते हैं? एरिया अंडर द कर्व। तो उसने कहाँ से कहाँ तक का पूछा distance? In 10 second. 10 सेकंड का मतलब 0 से लेके 10 सेकंड के बीच में। तो कलर मैं चेंज कर रहा हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ कौन सा एरिया निकालना है। 0 से 10 के बीच में एरिया यही आएगा, ये जो रेड कलर से आपको पोर्शन दिखाई पड़ रहा है, ठीक। ये वाला पॉइंट होगा, कुछ ना कुछ इसका नाम रख दो, लेट अस से कुछ भी ओ, कैपिटल ओ। ये वाला पॉइंट रख दो, कुछ ना कुछ इसका नाम पी। ये वाला पॉइंट क्यू, ठीक, ये वाला पॉइंट आर, ठीक। तो ओ पी क्यू आर का एरिया निकालोगे ट्रपीजियम में एक तरीके का। क्यों? मैंने आपको पढ़ाया है क्लास में। पी, पी ओ पैरेलल क्या है? क्यू आर है, ठीक। तो उसका एरिया निकाल दो, आंसर आ जाएगा। ये एस्केलेशन तो कर दिया होगा आपने। अब मैं एरिया निकालने जा रहा हूं किसका? एरिया ऑफ ट्रपीजियम, कौन सा वाला? ओ पी क्यू आर। और एरिया ऑफ ट्रपीजियम का फॉर्मूला क्या होता है? One upon two in the bracket sum of parallel sides into perpendicular distance between the parallel side. Parallel side कौन सी है? O P and Q R. तो यहां पर आएगा O P plus Q R, और ये रही ओ पी और ये रही आपकी क्यू आर। चेक कर लो, ये ओ पी है और ये क्यू आर है, इसके बीच का डिस्टेंस ये रहा ओ से लेके आर तक। अब वैल्यू देख के वैल्यू रखो, one upon two into O P कितना है, ओ से पी तक कितना है, 4 है भाई, ये 0 ये 4, 4 माइनस 0 4, तो ये लेंथ 4 है, प्लस क्यू आर, क्यू से आर तक कितना है, क्यू के करस्पॉन्डिंग 24 और आर के करस्पॉन्डिंग 0, तो 24 माइनस 0 24, तो क्यू आर कितना है 24, इंटू में ओ आर, ओ आर कितना है, ओ से आर तक, यहां से लेके यहां तक कितना है 10, तो ये हो जाएगा कितना one upon two into twenty four plus four twenty eight और इंटू में टेन, टू वन ज़ा टू और यहाँ आएगा फोर्टीन, वन फोर्टी, कितना आ जाएगा भाई fourteen into ten, one forty metre. तो ये आ गई इसकी डिस्टेंस, ये आ गया इसका पार्ट टू का आंसर। एस से दिखा रहा हूँ, एस का मतलब डिस्टेंस 140 मीटर्स। ओके।